Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Astec life science की ओर से मार्च क्वार्टर की फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। आज के इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं, जो कि क्वार्टर एंडेड, स्टैंडअलोन और कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है। क्वार्टर एंडेड और फाइनेंशियल ईयर एंडेड का, जो कि हम लोग कवर करेंगे। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। गाइस हम लोग यहाँ पहले कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट को कवर करेंगे और नंबर्स की बात की जाए तो कंपनी के जो नंबर्स दिए गए हैं लैक्स में नंबर्स दिए गए हैं। तो चलिए फ्रेंड्स हम उसके क्वार्टर कंसोलिडेटेड पहले कवर करते हैं। तो गाइस इनकम जो है 155.7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में one hundred five hundred fifty one point seven crore का इनकम है और मार्च 23 क्वार्टर में 129.5 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 156.7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 83.9 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 135 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था, जबकि एक्सपेंसेस भी quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। लेकिन ऑपरेटिंग प्रॉफिट यहाँ पे लॉसेस है, बिफोर टैक्स कंपनी का लॉस है 92 लैक्स का, पिछले क्वार्टर में 32 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 6 करोड़ का लॉस है। Quarter on quarter year on year recover करता हुआ देखने को मिला है। नेट प्रॉफिट लॉस की बात करेंगे तो कंपनी का जो लॉस हुआ है 96 लैक्स का लॉस है, पिछले क्वार्टर में 24 करोड़ का लॉस है और मार्च 23 क्वार्टर में 4.9 करोड़ का लॉस है। Quarter on quarter year on year दोनों में रिकवर किया है। EPS minus zero point five rupees का quarter on quarter year on year दोनों में रिकवर करता हुआ देखने को मिला है। तो गाइस कंपनी का क्वार्टर एंडेड के रिजल्ट अगर देखा जाए तो एक तो इनकम में बहुत अच्छी ग्रोथ है और लॉसेज जो है रिकवर करता हुआ देखने को मिला है। बट फाइनेंशियल ईयर एंडेड की बात करें, इनकम में 463.8 करोड़ का और 23 में 641 करोड़ का, जबकि इनकम में डाउन देखने को मिला है। एक्सपेंसेस हुआ है 525.5 करोड़ का और 23 में 606 करोड़ का, जबकि एक्सपेंस भी यहाँ पे डिक्रीज किया और बहुत उतना ज़्यादा डिक्रीज नहीं कर पाया। इसके बाद ऑपरेटिंग लॉस है यहाँ पे 61.7 करोड़ का और 23 में 34.9 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में बहुत बड़ी फॉल है। नेट प्रॉफिट लॉस है 46.8 करोड़ का लॉस है, पिछले साल मतलब 23 में 25.5 करोड़ का प्रॉफिट है, जो कि बहुत ज़्यादा फॉल देखने को मिल रही है। EPS minus twenty three point nine three rupees का 23 से बहुत ज़्यादा फॉल देखने को मिल रहा है। तो गाइस कंपनी का ओवरऑल रिजल्ट अगर देखा जाए तो उतना अच्छा रिजल्ट पेश नहीं किया है गाइस। क्वार्टर एंडेड में तो बहुत अच्छी ग्रोथ है। देखिए क्वार्टर एंडेड का अगर बात करें तो इनकम में इंक्रीज है और लॉसेस रिकवर किया, लेकिन फाइनेंशियल ईयर एंडेड में बहुत ज़्यादा डाउन देखने को मिला है। ऑपरेटिंग मार्जिन है 8.2% का, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं, और प्रॉफिट मार्जिन है माइनस zero point six three percent का। Quarter on quarter year on year दोनों में रिकवर करता हुआ देखने को मिल रही है। वहीं अगर हम स्टैंड अलोन रिजल्ट्स को कवर करें, इनकम में 155.7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 51.6 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 129.5 करोड़ का। इनकम में इंक्रीज किया है quarter on quarter year on year में।
एक्सपेंस 156.7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 83.9 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 135.7 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था, जबकि एक्सपेंस इंक्रीज किया है quarter on quarter year on year में। ऑपरेटिंग लॉस है यहाँ पे बिफोर टैक्स 95.9 लैक्स का लॉस है, पिछले क्वार्टर में 32 करोड़ का लॉस था और मार्च 23 क्वार्टर में 6.2 करोड़ का लॉस था। Quarter on quarter year on year में रिकवर किया है लॉसेस। नेट लॉस है 98.8 लैक्स का, पिछले क्वार्टर में 24 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 4.9 करोड़ का लॉस है। Quarter on quarter year on year दोनों में लॉस रिकवर किया है। ईपीएस 0.5 रुपीज़ का माइनस में है, जो कि quarter on quarter year on year दोनों में रिकवर करता हुआ देखने को मिला है। तो गाइस कंपनी का ओवरऑल रिजल्ट अगर देखा जाए ना तो यहाँ पे रिजल्ट जो है अच्छे रिजल्ट पेश किया। बस फाइनेंशियल ईयर एंडेड का कंपनी का इनकम प्रॉफिट में डाउन है, बट क्वार्टर एंडेड का कंपनी बहुत अच्छी ग्रोथ देखने को मिला, क्योंकि इनकम तो इंक्रीज है और लॉसेस रिकवर किया है। शेयर की बात करेगा तो 1239.4 रुपीज़ पे क्लोज किया। कंपनी का रिजल्ट पोस्ट मार्केट आया है, पोस्ट मार्केट आया कंपनी का रिजल्ट, और इसलिए गाइस 3.5% का आज के दिन क्रैश करता हुआ देखने को मिला है। वन मंथ में 13% का प्रॉफिट मिल चुका है, थ्री मंथ में 31% की प्रॉफिट मिल चुकी है। रिजल्ट भी ठीक ठाक पेश किया। अगर हम बात करें इसके शेयर्स में Investment करना चाहिए या फिर, तो गाइस अगर आप इसमें Investment करना चाह रहे हैं तो मैं कहूँ थोड़ा सा वेट कीजिए, थोड़ा करेक्शन होने दीजिए, क्योंकि कंपनी जो है देखा जाए तो बहुत ज़्यादा हाई प्राइस जा चुका है, ओवर प्राइस हो चुका है, इसलिए थोड़ा वेट कीजिए, करेक्शन होने दीजिए, उसके बाद आप इसमें एंट्री कर सकते हैं। तब हम लोग जो है वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.